Hello everyone, I am Dr. Jitender Singh. Today I will tell you about cash flow statement. बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है Cash Flow Statement, तो उसके बारे में आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो सबसे बेसिक से हम स्टार्ट करते हैं, what is cash. तो कैश सिंपल है, एक आपका रहता है कैश इन हैंड और एक डिपॉजिट विद बैंक्स। दूसरा यहाँ पे कैश किस किस के इक्विवेलेंट रहता है वो आपको इसमें बताया गया है। आपको सामने नज़र आ रहा होगा इसके अंदर कि आपके हाईली जो छोटी छोटी इन्वेस्टमेंट करते हैं, जो हाईली लिक्विड इन्वेस्टमेंट होते हैं जिनको आप कैश में कन्वर्ट कर सकते हैं और जिनमें ज़्यादा रिस्क नहीं रहता है, वो आपका इसके अंदर आता है। तो Cash Flow Statement क्या है, वाई Cash Flow Statement? तो इसका सबसे बेसिक है यहाँ इसमें कि बिज़नेस जो कैश जनरेट करता है उसका यूटिलाइजेशन है उसके बारे में यहाँ पर हम असेस कर सकते हैं उसकी एबिलिटी को। और जो प्रॉफिट एंड लॉस है वो बेस रहता है आपके अक्रूवल कॉन्सेप्ट पे, तो वो आपको रियल नहीं बताता है कैश फ्लो ऑपरेशन आपका क्या रहेगा। और जैसे अदर सोर्सेज हैं उसका इम्पैक्ट बैलेंस शीट पे क्या रहता है वो हम यहाँ पर देख सकते हैं। तो ओवरव्यू हमारे को ये बता देता है कि कैश कहाँ से आएगा और कहाँ पे हम इसका यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आता है Cash Flow Statement क्या है। ठीक है, हमने पहले पढ़ा कि क्यों Cash Flow Statement, why Cash Flow Statement. अब Cash Flow Statement ये सिंपल प्रिपेयर किया जाता है और प्रेजेंट करता है आपके सभी टाइम पीरियड्स को जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स आप प्रिपेयर करते हैं। अब इसको हम तीन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, Operating Activities में, Investing Activities में, Financing Activities में। तो जो सम रहता है आपका cash flow from these activities वो एक्सप्लेन करता है कि आपके कैश बैलेंसेस में कितना चेंज आया है पिछले अकाउंटिंग पीरियड में। तो ये आपको पूरी एक ब्रीफ बता देता है कि कैश फ्लो किस तरीके से आपका वर्क कर रहा है, किस तरीके से आपकी वर्किंग है, फाइनेंशियल पोजीशन कैसी है, वो Cash Flow Statement जो है आपको वहाँ पर बताता है। तो इसकी जो एक्टिविटीज़ हैं उसमें हम फर्स्ट बात करते हैं तो Operating Activities आपकी आती हैं। ऑपरेटिंग एक्टिविटी में सिंपल आपको ये बताता है कि प्रिंसिपल आपका रेवेन्यू जनरेटिंग एक्टिविटीज़ कौन सी हैं और जो जनरल रिजल्ट हैं from the transaction other events that enter into the determination of net profit and loss, उसके बारे में आपको यहाँ बताता है। जैसे कुछ एग्जांपल्स यहाँ पर दी गई हैं Operating Activities की कि सेल ऑफ गुड्स और रेंडरिंग सर्विसेज जो आपको रिसीप्ट होता है, payment to suppliers for goods and services, payment to employees, payment of income tax. Means एक एक्टिविटी ऑपरेट करने में जो जो खर्चे हमारे होते हैं, जो हमारी रिसिप्ट्स होती हैं, वो आपकी Operating Activities में आती हैं। तो बहुत बेसिक सी बात है, ये आपको समझ में आना चाहिए। बहुत सिंपल से एग्जांपल से मैंने आपको इसमें समझाया है कि Operating Activities आपकी होती क्या हैं। ठीक है, गुड्स को सेल करना, सर्विसेज को रेंडर करना, या जो सप्लायर्स हैं उन गुड्स और सर्विसेज के उनकी जो पेमेंट आप करते हैं, जो एम्प्लॉयज़ वर्क कर रहे हैं उनकी जो पेमेंट आप कर रहे हैं, या इनकम टैक्स की जो पेमेंट आप कर रहे हैं, वो आपके Operating Activities में यहाँ पर आता है। तो यहाँ पर सिंपल वही है कि जो रेवेन्यू जनरेटिंग एक्टिविटीज़ हैं वो आपकी Operating Activities में आती हैं। और इसका सिंपल सा आप कह सकते हैं कि बेसिक जो स्टार्टिंग एक्टिविटी आपकी रहती है वो आपके Operating Activity में वर्क करती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, फर्स्ट एक्टिविटी है जिसमें आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि किस तरीके से आपकी Operating Activity यहाँ पे वर्क करता है, किस तरीके से सारा जो आपका काम है वो कैसे होता है, तो वो आपको यहाँ पे बताता है। तो जो बिज़नेस की स्टार्टिंग है जो हम बात करते हैं वो हम Operating Activity से बात करते हैं, जिसमें स्टार्टिंग का सारा काम जो है आपके इसी में देखा जाता है। उसके बाद जो हमारी नेक्स्ट एक्टिविटी है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसके बारे में भी हम आगे स्लाइड में आप देखेंगे, तो वो है हमारी Investing Activities. अब Investing Activities का सिंपल सा मतलब है कि आप विद इन बिजनेस में बात नहीं कर रहे हैं, अब आप बिजनेस से बाहर की बात कर रहे हैं। तो अब बिजनेस से बाहर जो इन्वेस्टमेंट्स करने वाले हैं या बिजनेस में जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स करने वाले हैं, जैसे इसने बताया है कि आप एक्वायर्ड करते हैं, डिस्पोजल करते हैं लॉन्ग टर्म एसेट्स को, अदर इन्वेस्टमेंट्स को आप यहाँ पर एक्वायर करते हैं रिसोर्सेज को, ताकि आपकी फ्यूचर इनकम जनरेट हो सके, कैश फ्लो हो सके। अब इसकी कुछ एग्जांपल्स आपको यहाँ बताया है, जैसे हम फिक्स असेट्स को एक्वायर करते हैं, ये विद इन बिजनेस में इन्वेस्टमेंट है, ये शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट नहीं है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट आती है, तो उसकी कोई पेमेंट है। फिक्स असेट्स को अगर हम सेल कर रहे हैं, उससे अगर हमारी कोई रिसिप्ट होती है तो वो हमारी Investing Activities में आता है। कोई इन्वेस्टमेंट हमने एक्वायर किया तो उसकी अगर हमने कोई पेमेंट किया तो वो आपकी Investing Activities में आते हैं। कोई कैश एडवांस है या कोई लोन आपने लिया है, कोई रिकवरी आपकी हुई है तो वो आपकी इन्वेस्टिंग में है। डिविडेंट है, इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट है, ये सब आपकी Investing Activities का पार्ट बनता है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है आपके बिजनेस को ग्रो करने में जो हेल्प करता है। तो अभी हम इंडिविजुअली इन एक्टिविटीज़ को बहुत ब्रीफ में पढ़ रहे हैं, नेक्स्ट में हम थोड़ा डीप में जाके इनको रीड करेंगे। फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ में सिंपल है आपका जो रिजल्ट आपका आता है, जिससे आपकी साइज़ और कंपोजिशन जो ऑनर की कैपिटल और बोरिंग्स हैं वो शो करता है। तो इसमें जस्ट आपको बोरिंग्स कहाँ से, कहाँ से आप पैसा यूज़ कर रहे हैं, किस अमाउंट को यूज़ कर रहे हैं आप अपने बिजनेस के लिए, ये आपका यूज़फुल होता है कि प्रेडिक्ट कर सकता है कि आपके फ्यूचर क्लेम्स कौन से हैं, कहाँ से आपके फ्लो रहेगा, कैश फ्लो रहेगा by the provider of funds. Example के तौर पे जैसे बताया है cash proceeds from issue of shares, तो ये आपको फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ हैं, शेयर इशू करके जो आपके पास पैसा आ रहा है। Cash proceed from issuing debentures and other long term borrowings, debenture other long term borrowing से जो कैश प्रोसीड कर रहे हैं, कोई कैश रीपेमेंट की है आपने, कोई अमाउंट बोरो किया था उसकी रीपेमेंट आपने की है, इंटरेस्ट आप पे कर रहे हैं, डिविडेंड आप पे कर रहे हैं, तो ये आपकी आती है फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ के अंडर। तो ऑपरेटिंग जैसे आपको बताया स्टार्टिंग है बिजनेस में जो भी बेसिक्स एक्टिविटीज़ होती हैं, इन्वेस्टिंग मैंने आपको बताया जिसमें आप इन्वेस्टमेंट करते हैं, फिक्स असेट्स में इन्वेस्टमेंट करते हैं, उनको परचेज़ करने में, सेल करने में। ऐसे ही फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ हैं जो आपको जस्ट ये बताता है कि आप किस तरीके से अपने बिजनेस के साइज या कंपोजिशन को आप चेंजेस कर सकते हैं with the help of these financial activities. तो फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ में यही आपका रहता है कि आप शेयर्स को इशू करते हैं, वहाँ से पैसा आता है, कैसे डिबेंचर्स की पेमेंट होती है, इंटरेस्ट की पेमेंट कैसे होती है, डिविडेंड की कैसे होती है, वो सब चीज़ें जो है फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ में स्टडी करते हैं। तो ये तीन एक्टिविटीज़ आपकी थी। उसके बाद जो नेक्स्ट है इसमें वो है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम्स। तो कैश फ्लो आपका एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम से भी होता है, ठीक है, उसको हम सेपरेटली अलग से दिखा सकते हैं, सेपरेटली डिस्क्लोज कर सकते हैं, क्लासिफाइड जो आपकी ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग और फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ है उसमें हम उन्हें शो कर सकते हैं। तो cash flow from extraordinary item should be separately disclosed, classified into operating, investing and financing activities. तो वो भी हमने यहाँ पर जो है स्टडी करेंगे कि किस तरीके से उनको हम शो कर सकते हैं। तो ये जो बेसिक आपकी तीन एक्टिविटीज़ अभी जैसे मैंने ऊपर बताई बहुत इंपॉर्टेंट है, जिनको आपने बहुत अच्छे से स्टडी करना है, तभी आप जो है नेक्स्ट वर्क यहाँ पर अच्छे से Cash Flow Statement को प्रिपेयर करने में कर सकते हैं। तो ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम्स के बारे में मैंने आपको बताया कि इसको डिस्क्लोज करना होता है। उसके बाद जो नेक्स्ट है जैसे टैक्सेस ऑन इनकम, तो tax paid to be classified as cash from operating activities unless they can be specifically identified with financing and investing activities. तो इस आइटम की जो ट्रांजैक्शन है वो आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पर जस्ट वही चीज़ बताया कि टैक्स पेड जो है क्लासीफाई किया है cash flow from operating unless they can be specifically identified with financing and investing activities. तो इस टाइप की जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम्स आपको जैसे बताया गया तो इसके बारे में आपको थोड़ा सा यहाँ पर पता होना चाहिए। तो एक तो ये आप स्टडी करेंगे इसके अंदर किस तरीके से आप यहाँ पर आपका वर्क रहता है, किस तरीके से टैक्स और इनकम की क्या ट्रीटमेंट रहती है, तो ये ट्रीटमेंट आपको पता होना चाहिए, तभी आप इफेक्टिवली जो है Cash Flow Statement में वर्क यहाँ पर कर सकते हैं। तो इस तरीके से जो नेक्स्ट अब आइटम आपकी आएगी टैक्सेस ऑन इनकम के बाद, वो नेक्स्ट आइटम आपकी रहेगी नॉन कैश ट्रांजेक्शन, जैसे इसने बताया। अब नॉन कैश ट्रांजेक्शन में क्या रहता है, जैसे इन्वेस्टिंग एंड फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन्स हैं that do not require use of cash, जिनमें कैश का कोई यूज़ नहीं है, तो exclude from Cash Flow Statement. जो नॉन कैश ट्रांजेक्शन्स हैं उनको आपने Cash Flow Statement में शो नहीं करना है। Disclose separately elsewhere in the financial statements. जो आपकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स कोई और हैं तो वहाँ पर आप उनको डिस्क्लोज कर सकते हैं, लेकिन आपने Cash Flow Statement में इसको डिस्क्लोज नहीं करना है। तो ये आपको यहाँ पर पता होना चाहिए कि जो भी आपकी नॉन कैश ट्रांजेक्शन्स हैं उनको आप Cash Flow Statement में डिस्क्लोज नहीं करेंगे। तो ये भी इम्पोर्टेंट पार्ट है जिसके बारे में आपको थोड़ा सा रहना है, स्टडी करना है कि Cash Flow Statement में कोई भी नॉन कैश ट्रांजैक्शंस को आपने शो नहीं करना है, क्योंकि नॉन कैश ट्रांजैक्शंस जो है वो आपकी Cash Flow Statement का पार्ट नहीं रहता है। तो सिंपल है कि कोई भी इन्वेस्टिंग या फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन है जो यहाँ पर कैश का यूज़ नहीं हो रहा है तो उसको आपने यहाँ शो नहीं करना है। तो सिंपल बेसिक इतना ही है कि नॉन कैश ट्रांजैक्शंस को आप यहाँ पर शो नहीं करेंगे। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट है जो आपको समझ में आना चाहिए जब आप क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट इसमें बताया गया कैश फ्रॉम ऑपरेशंस, ठीक है जी। अब इसमें कैश फ्रॉम ऑपरेशंस में जैसे आपके मेथड बताएँ, डायरेक्ट मेथड है पहला। इसमें क्या रहता है, major classes of receipt and payment of for operating activities are considered, ठीक है। डायरेक्ट मेथड में जस्ट मेजर क्लासेस ऑफ रिसिप्ट और पेमेंट जितनी भी हैं Operating Activities को, उनको कंसीडर यहाँ पर किया जाता है। उसके बाद आपका आता है इनडायरेक्ट मेथड। इनडायरेक्ट मेथड में क्या होता है, एडजस्ट नेट प्रॉफिट और लॉस। तो इसमें क्या क्या है, जैसे पॉइंट्स बताए हैं, non cash items, Changes in current assets and liabilities, items that can be classified as financing और इन्वेस्टिंग कैश फ्लो। तो यहाँ पर ये दो मेथड आपको बताए हैं कि एक तो डायरेक्ट मेथड है जिसमें आपको जस्ट मेजर क्लासेस जो रिसिप्ट और पेमेंट है फॉर ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ उनको कंसीडर किया जाता है, और इनडायरेक्ट मेथड के अंदर आपके जस्ट एडजस्ट होते हैं नेट प्रॉफिट, और वो किस तरीके से होते हैं वो आपको यहाँ पर बता दिया है। तो इसका आपको अच्छे से नॉलेज होना ज़रूरी है, जिसमें आपने कोई भी एक मेथड जो है यूज़ करना है वो हम आगे क्वेश्चंस में करेंगे जब हम प्रैक्टिकल क्वेश्चन इसके सॉल्व करेंगे। उसके बाद ये एक टेबल है, इंपॉर्टेंट टेबल से आपको थोड़ा बताया, तीनों को क्लासीफाई किया गया, तो आप इसको देख सकते हैं, जिसमें आपकी cash flow from operating activities हैं, Investing Activities हैं, Financing Activities हैं। अब इसमें जैसे पहला है प्रॉफिट्स बिफोर टैक्स, इसमें क्या होगा, add non cash expenses depreciation है, जैसे ऐड नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस आपको वो ऐड करने हैं, लेस करने non operating incomes, add decrease in current asset, increase in current liabilities, less increase in current assets, decrease in current liabilities, less income tax paid. तो ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि आपकी जो ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस हैं उनको तो आप ऐड, नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस को तो ऐड कर दीजिए, नॉन ऑपरेटिंग इनकम्स को लेस कर दीजिए, सेम ऐसी करंट असेट्स के उसकी ट्रीटमेंट आपको पता होना चाहिए। उसके बाद Investing Activities में same purchase of fix assets, कोई भी आपकी इन्वेस्टमेंट है वो आपने यहाँ शो करनी है, कोई एक्विजिशन किया इन्वेस्टमेंट का, लोन एडवांसेज हैं, सेल ऑफ फिक्स असेट्स है या सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट है, या लोन एडवांसेज रिकवर्ड हैं, या इंटरेस्ट रिसीव है, डिविडेंड रिसीव्ड है, वो यहाँ शो करेंगे आप। Financing Activities में कोई भी शेयर इशू कर रहे हैं, डिबेंचर्स इशू कर रहे हो, लोन ले रहे हो, रिडम्पशन कर रहे हो, कोई भी रीपेमेंट कर रहे हो लोन की, कोई इंटरेस्ट पे कर रहे हो, कोई डिविडेंड पे कर रहे हो, डिविडेंड है या डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स पेड है, तो वो आपने यहाँ पर इसको शो करना है। तो ये तीनों ही एक्टिविटीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट हैं आपकी, जिनके बारे में आपको इस टेबल के अंदर थोड़ा ब्रीफ में बता दिया गया है कि किस तरीके से आपका ये वर्क जो है यहाँ पर हो सकता है। तो Cash Flow Statement from Operating Activities का एक पार्ट आपको शो किया है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स से स्टार्ट करेंगे, जो भी नॉन कैश एक्सपेंसेस हैं उन्हें आप ऐड ऑन कर दीजिए, नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस को ऐड ऑन कर लीजिए, सेम ऐसे लेस नॉन ऑपरेटिंग इनकम जो भी इंटरेस्ट अर्न है, डिविडेंड है, उसको शो करना है, सेम ऐसे decrease in current assets, increase in current asset liabilities, वो आपको बता दिया, सेम इसका रिवर्स हो जाएगा। ऐसे ही आपकी Investing Activities में जितने भी आपके फिक्स असेट्स परचेज कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, लोन एडवांसेज हैं, वो सब यहाँ शो होंगे। कोई भी फिक्स असेट सेल होता है, इन्वेस्टमेंट सेल होता है, उसको आपने यहाँ शो करना है। लोन एडवांसेस कोई रिकवर्ड हुए हैं वो यहाँ आएंगे, इंटरेस्ट रिसीव है, कोई भी डिविडेंड रिसीव है उससे आपने यहाँ शो करना है, सेल ऑफ असेट्स है वो आपका यहाँ पर शो होगा। तो इस तरीके से आपने इस एक्टिविटीज़ को यहाँ पर शो करना है। ऐसे Financing Activities में इशू ऑफ शेयर्स, डिबेंचर्स, कोई भी रिडम्पशन है, पेमेंट है, वो सब इसके अंदर आपकी आ जाएगी Financial Activities के अंडर। तो इस तरीके से ये टेबल थी आपकी। उसके बाद लास्ट है डिस्क्लोज में सेम वही है कि आपको कैश एंड कैश इक्विवेलेंट के कंपोनेंट वो पता हो, reconciliation of amount in the cash flow statement with the items reported in the balance sheet, amount of significant cash and cash held by the enterprise that are not available for use by it. तो ये जस्ट चीज़ें आपने जस्ट आपको बताया है इसमें। तो ये Cash Flow Statement के बारे में छोटा सा आपको एक वीडियो के थ्रू समझाया है। तो आज जस्ट इन चीज़ों को आप थोड़ा रीड आउट कीजिएगा और जो नेक्स्ट वीडियो मैं आपकी बनाऊंगा Cash Flow Statement पे, उसमें जस्ट आपको थोड़े क्वेश्चंस भी सॉल्व करेंगे और थोड़ा सा और डीप जाके हम जो है इसको स्टडी करेंगे। तो आज के लिए इतना ही है। प्लीज़ आप इसको अच्छे से रीड करें, इसको अच्छे से समझें, अपनी बुक से पढ़ें टॉपिक को और यहाँ से भी समझें। कोई डाउट आता है तो आप मुझे मेल कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही है। तो thank you और नेक्स्ट वीडियो के लिए आप वेट करें और प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस इन्फॉर्मेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें स्टूडेंट के साथ, ताकि आप तक अपडेट पहुंच सके और बाकी स्टूडेंट्स की जो है हेल्प वो हो जाए। तो आज के लिए इतना ही है। Thank you.